हे गाइस, गुड मॉर्निंग। मेरा नाम है आरती और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल 4apki Success। फ्रेंड्स, आज 4 मई है और हम लोग आज के सबसे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें कि अगर आप हमारे डेली करंट अफेयर्स सीरीज़ की फ्री पीडीएफ फाइल चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप 4apki Success को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आप इसे फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, National Council for Science and Technology Communication यानी एनसीएसटीसी ने कोविड नाइन्टीन पर स्वास्थ्य और जोखिम संचार पर आधारित कौन सा कार्यक्रम लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, यश। देखिए, 30 अप्रैल 2020 को यश कार्यक्रम को जो है विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा लॉन्च किया गया है। ओके, यश का फुल फॉर्म है year of awareness on science and health. Okay, इस पहल का उद्देश्य सार्वजनिक सहभागिता को प्रोत्साहन करना और समुदायों में कोविड नाइन्टीन के प्रति जागरूकता को बढ़ाना है। ओके, इसके द्वारा सरकार सही निर्णय ले सकती है और उसके संबंधित जितने भी जोखिम का प्रबंधन है वो कर सकती है। तो हमारे विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री कौन है? उनका नाम है हर्षवर्धन। ओके, क्वेश्चन नंबर 2 है, हाल ही में सुर्खियों में रही प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग यूनिट किस उद्योग से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कोयला उद्योग। आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने कोयला खदानों के संचालन के लिए केंद्र और राज्य सरकार के अधिकारियों से आवश्यक विभिन्न मंजूरी प्राप्त करने में मदद करने के लिए है अभी हाल ही में प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग यूनिट यानी कि पीएमयू की जो है शुरुआत की है। ओके, तो हमारे कोयला उद्योग मंत्री कौन है? तो ये हैं प्रहलाद जोशी, याद रखिएगा। कपड़ा उद्योग मंत्रालय जो है वो आता है स्मृति ईरानी के अधीन, और ये जो पेट्रोलियम उद्योग और स्टील उद्योग जो है ये दोनों मंत्रालय देखते हैं Dharmendra Pradhan. Okay, question number 3 है, किस देश ने पहल परियोजना के लिए भागीदारी के माध्यम से भारत को 3 मिलियन डॉलर की सहायता प्रदान करने की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, अमेरिका। पहल जो है ना ये अमेरिका की यूएसएआईडी और नई दिल्ली स्थित कंपनी आईपीई ग्लोबल के बीच एक सहयोगी परियोजना है। ओके, अमेरिका ने घोषणा की है कि वह कोविड नाइन्टीन के प्रसार से निपटने के लिए जो है भारत को पहले 5.9 मिलियन डॉलर की सहायता के अलावा 3 मिलियन डॉलर की जो है अतिरिक्त सहायता प्रदान करेगा। तो आप पहल का जो है फुल फॉर्म एक बार देख लीजिए, इसका फुल फॉर्म है partnership for affordable health care access and longevity. Okay, clear है। क्वेश्चन नंबर 4 है, हाल ही में केंद्र ने निम्नलिखित में से किस राज्य को चकमा होजोंग ट्राइब्स के लोगों को कोविड नाइन्टीन के कार्यक्रम में शामिल होने की अनुमति दी है? तो इसका राइट आंसर है option A, Arunachal Pradesh. Okay, देखिए ये जो चकमा होजोंग ट्राइब्स हैं ये अरुणाचल प्रदेश के ट्राइब्स हैं। ओके, इनकी जनसंख्या वहाँ अप्रोक्स 65,000 के ऊपर है। तो इन्हीं जनजातियों को जो है केंद्र सरकार ने कोविड नाइन्टीन कार्यक्रम में शामिल होने की जो है अनुमति दी है। आ, बात की जाए अरुणाचल प्रदेश की तो आपको बता दें कि अरुणाचल प्रदेश जो है वो 21 जनवरी 1972 को जो है यूनियन टेरिटरी बना था। ओके, और बाद में इसको उन्नीस सौ सत्तासी में, याद रखिएगा उन्नीस सौ सत्तासी में है सो भारत का नया राज्य है सो घोषित किया गया था। ओके, जनरल फैक्ट्स की बात करें तो इसे ऑर्किड स्टेट ऑफ इंडिया कहते हैं। याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश को जो है ऑर्किड स्टेट ऑफ इंडिया कहते हैं। पूरे भारत के अंदर दो ही ऐसे राज्य हैं जिसका ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है, उनमें से एक है अरुणाचल प्रदेश और दूसरा है नागालैंड। ओके, यहाँ का traditional method of agriculture jhum है, यानी कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन। क्लियर। कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स के बारे में आपको बता दें तो यहाँ पे Namdapha national parks, Mouling national park, Daying Ering wild life sanctuary और एक नेहरू वन उद्यान फेमस है यहाँ का। एक बार फिर से सुन लीजिए, और नामदाफा नेशनल पार्क है यहाँ पे, माउलिंग नेशनल पार्क है, एक है डाइंग आयरिंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और एक है नेहरू वन उद्यान। ओके, इन सारे से ही क्वेश्चन एग्जाम्स में आते हैं, इसलिए आप ध्यान रखिएगा। और बात की जाए यहाँ के सीएम की तो यहाँ के सीएम है पेमा खांडू और गवर्नर है यहाँ की बीडी मिश्रा। क्लियर। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में किस राज्य को जो है, किस राज्य के केसर को जो है भौगोलिक संकेत यानी जीआई टैग मिला है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी जम्मू कश्मीर। हाल ही में जो है जम्मू कश्मीर के केसर को भौगोलिक संकेत यानी कि जीआई टैग मिला हुआ है। आपको बता दें जम्मू कश्मीर अब राज्य नहीं रहा, यूनियन टेरिटरी बन चुका है 31 अक्टूबर 2019 को। ठीक है, 31 अक्टूबर 2019 के अंदर जो है इसे यूनियन टेरिटरी घोषित किया गया था। ओके, देखिए इसमें नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट की बात की जाए तो टोटल यहाँ पे 28 डिस्ट्रिक्ट हैं। ओके, लेफ्टिनेंट गवर्नर है यहाँ के गिरीश चंद्र मुर्मू। ओके, और इसका जो हाई कोर्ट है उसका नाम है Jammu and Kashmir high court. Clear. और यहाँ के चीफ जस्टिस हैं गीता मित्तल। आई होप आपको क्लियर होगा। तो याद रखिएगा जम्मू कश्मीर के केसर को जो है जीआई टैग मिल चुका है। अच्छा, अगर आपको याद हो मैंने कल ही आपको बताया था कि एक चक हाओ जिसे कि ब्लैक राइस कहते हैं उसे मणिपुर के अंदर जो है जीआई टैग मिला है। क्लियर। और साथ ही गोरखपुर जो कि यूपी में है यहाँ के टेराकोटा को जीआई टैग मिल चुका है। ओके, बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे।
Confederation of all India traders यानी कि सी ए आई टी ने खुदरा व्यापारियों के लिए आ, किस नाम से है एक ई कॉमर्स बाजार शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर है option D, Bharat market. Okay, तो याद रखिएगा कि ये जो confederation of all India traders है, इसने खुदरा व्यापारियों के लिए जो है भारत मार्केट नाम से ई कॉमर्स बाजार जो है वो शुरू किया है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए अभी हाल ही में एक बुक पब्लिश हुई है जिसका नाम है ये सयाजीराज गायकवाड़ थ्री बड़ौदा के महाराज। ओके, आपको इनके लेखक का नाम बताना है। तो इस बुक के जो लेखक हैं उनका नाम है उमा बाल सुब्रमण्यम। क्लियर, याद रखिएगा ये जो बुक है सयाजीराज गायकवाड़ थ्री बड़ौदा के महाराज, तो इस बुक को जो लिखा है उनका नाम है उमा बाल सुब्रमण्यम। एक बार बाकी ऑप्शंस को चेक करते हैं। देखिए ये जो सुधा मूर्ति हैं ये इन्फोसिस फाउंडेशन की चेयरपर्सन है और हाल ही में इन्होंने भी एक बुक लिखी है जिसका नाम है how the onion got its layer. Okay, how the onion got its layer, इस बुक को लिखा है सुधा मूर्ति ने। नेक्स्ट है कृष्णा सोबती। इनके बारे में आपको पता होगा कि इन्हें 2017 में जो है ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है, जो कि भारतीय साहित्य का सर्वोच्च पुरस्कार माना जाता है। और 1980 में कृष्णा सोबती को जो है 1980 के अंदर जो है इन्हें आ, इनके उपन्यास जिंदगी नामा के लिए जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। क्लियर है। नेक्स्ट है ये मृणाल पांडे। इनके बारे में आपको बता दें कि पद्मश्री से सम्मानित मृणाल पांडे एक पत्रकार, लेखक एवं भारतीय टेलीविज़न की जानी मानी हस्ती हैं। ये प्रसार भारती के अध्यक्ष भी रह चुकी हैं और हिंदुस्तान दैनिक की वो चीफ एडिटर भी यानी कि संपादिका रह चुकी हैं। क्लियर। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। हाल ही में किस देश ने लेबनान समूह हिजबुल्लाह के सभी गतिविधियों पर प्रतिबंध लगाया है? तो इसका राइट आंसर है option A Germany. Okay, Germany ने जो है लेबनान समूह हिजबुल्लाह के सभी गतिविधियों पर जो है प्रतिबंध लगाया है। जर्मनी की जो कैपिटल है उसका नाम है बर्लिन, करेंसी यहाँ चलती है यूरो, और जर्मनी की जो चांसलर है उनका नाम है एंजेला मार्केल। याद रखिएगा एंजेला मार्केल जो है जर्मनी की चांसलर है। क्लियर। क्वेश्चन नंबर नाइन है, विश्व टूना दिवस किस दिन को मनाया गया? तो अभी हाल ही में विश्व टूना दिवस दो मई को मनाया गया है। आपको बता दें टूना एक मछली की प्रजाति है और हर साल संयुक्त राष्ट्र द्वारा टूना मछली प्रजातियों के संरक्षण के महत्व पर बल देने के लिए जो है विश्व टूना दिवस मनाया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, आज का हमारा जो सबसे लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में American Academy of Arts and Commerce के मानद सदस्य के रूप में कौन चुने गए हैं? तो अभी हाल ही में जो है American Academy of Arts and Commerce के मानद सदस्य के रूप में चुने गए हैं शोभना नरसिम्हन। आपको बता दें कि ये Jawaharlal Nehru Centre for Advance Scientific Research में प्रोफेसर हैं। ओके, और इन्हें विज्ञान के क्षेत्र में जो है किए गए कार्यों के लिए ये सम्मान मिला है। बात करें वनिजा रूपानी की, तो ये भारतीय मूल की एक लड़की हैं जो अमेरिका में रहती हैं। इन्होंने मंगल ग्रह के पहले हेलीकॉप्टर का जो है नाम रखा था, जिसका इन्होंने नाम रखा है इंज्यूनिटी। क्लियर। मनीषा सिंह है, तो इनके बारे में बता दें ये अमेरिका में OECD में भारतीय दूत के रूप में नियुक्त हुई हैं। ओके, और सुदर्शन बाबू, इनके बारे में आपको बता दें इन्हें भी अमेरिका में जो है साइंस बोर्ड के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। इन दोनों को ही जो है मनीषा सिंह और सुदर्शन बाबू को जो है अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने नियुक्त किया है। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का करंट अफेयर्स। आई होप आप सबने एंजॉय किया होगा। तो अब आते हैं क्विज़ पर। कल हमने आपसे पूछा था कि आप तो Mitra app and helpline number किस राज्य सरकार ने शुरू किया है, तो आप सभी ने बिल्कुल सही जवाब दिया था इसका। ये स्टार्ट किया था कर्नाटक की सरकार ने। ओके, आज का क्वेश्चन है आपके लिए, आपको बताना है कि ज्ञान प्राप्ति के बाद महावीर ने जैन संघ की स्थापना कहाँ पर की थी। क्वेश्चन एक बार फिर से सुन लीजिए, ज्ञान प्राप्ति के बाद महावीर ने जैन संघ की स्थापना कहाँ की थी। आप अपना आंसर जो है हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और तो फ्रेंड्स आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। Thanks for watching.